हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gktrack में। तो दोस्तों, Railway group d परीक्षा 29 october को तीनों शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है। तो दोस्तों, जितने भी सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वे सभी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही उसके साइड में जो बेल आइकन है उसे जरूर दबा दें ताकि जब भी मैं आगे वीडियो अपलोड करूँ आप उसे देख सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का यहाँ पर पहला क्वेश्चन है जो आज पूछा गया था, विजेंद्र सिंह किस खेल से संबंधित हैं? तो दोस्तों, आज इस प्रकार के कई क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो विजेंद्र सिंह के बारे में पूछा गया था कि यह किस खेल से संबंधित है। तो दोस्तों, आप सभी को पता होगा ये बॉक्सिंग के प्लेयर हैं, यानी कि मुक्केबाजी से यह संबंधित है, यानी कि बॉक्सिंग। तो आपने इसका सही आंसर लगा दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो पूछा गया था, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों, मैं आपको पहले कई बार बता चुका हूँ, मैंने पहले कई ऐसे वीडियो बनाए हैं जिसमें मैंने ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में बताया है। तो जिसने अगर हम हमारा पहले वीडियो देखे होंगे तो उसने इसका सही आंसर लगा दिया होगा। तो मैं आपको बता दूं, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, आप इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आज पूछा गया था कि यह किस क्षेत्र से संबंधित है, तो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है यह पुरस्कार। और दोस्तों, अगर बात करें कि 2017 में ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था, तो कृष्णा सोबती को 2017 में दिया गया था। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिए, हो सकता है आपसे आगे पूछ लिया जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, शिलोंग किसकी राजधानी है? तो दोस्तों, आज आपको राजधानी दे दी थी और पूछा था यह किस राज्य की राजधानी है। तो आप सभी को पता होगा मेघालय की राजधानी है शिलोंग। तो आपने इसका सही आंसर लगा दिया होगा मेघालय। और दोस्तों, अगर बात करें कि मेघालय के मुख्यमंत्री कौन है, तो कॉनराड संगमा मेघालय के मुख्यमंत्री हैं। और दोस्तों, अगर बात करें मेघालय के राज्यपाल की, तो तथागत राय मेघालय के राज्यपाल हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपको जितने भी सभी उनतीस राज्य हैं, सभी उनतीस राज्यों की राजधानी और सभी मुख्यमंत्री और राज्यपाल, ये आपको ज़रूर याद होने चाहिए अगर आपका एग्ज़ाम आगे Railway group d में होने वाला है, क्योंकि यहाँ से भी एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मेघालय, जैसे कि किसी राज्य का राज्यपाल या मुख्यमंत्री या उसकी राजधानी, जैसे कि आज पूछ लिया गया, तो आप उन सभी उनतीस राज्यों के मुख्यमंत्री याद कर लीजिए। तो मैंने इसके लिए वीडियो बना दिया है, मैं आपको इस वीडियो का आई बटन में ऊपर लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख लीजिए। काफ़ी आसान Trick मैंने, काफ़ी आसान Trick से मैंने वो वीडियो बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, बिसु मोहन, सॉरी दोस्तों यहाँ पर लिखने में मिस्टेक हो गई, यहाँ पर बिसु है, बिसु, बिसु मोहन भट्ट का संबंध किससे है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था किसी की बिसु मोहन भट्ट का संबंध किससे है, तो म्यूजिक से संबंधित है बिसु मोहन भट्ट, तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो पूछा गया था, पद्म विभूषण 2018 के ऊपर आज एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो मैं आपको बता दूं 2018 में पद्म विभूषण पुरस्कार तीन व्यक्तियों को दिया गया है। प्रथम एलैया राजा और दूसरे हैं गुलाम मुस्तफ़ा खान और तीसरे हैं परमेश्वरम। तो इन तीन व्यक्तियों को दिया गया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं पद्म विभूषण पुरस्कार भारत में दिए जाने वाला द्वितीय सर्वोच्च पुरस्कार है, यानी कि भारत में सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? भारत रत्न। और दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? पद्म विभूषण। तो आप इस बात को भी याद रखिएगा, क्योंकि इस प्रकार से भी पूछ लिया जाता है कि बताइए कि भारत का दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है, तो पद्म विभूषण है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इस प्रकार का आज कई क्वेश्चन पूछे गए हैं, अलग अलग जोन में इस प्रकार इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है, ये बैडमिंटन के प्लेयर हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो वाल्मीकि नेशनल पार्क है यह किस राज्य में स्थित है? तो बिहार राज्य में स्थित है वाल्मीकि नेशनल पार्क। तो आप इसे याद रखिएगा, हो सकता है आपसे दोबारा पूछ लिया जाए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्ल्ड पोस्ट ऑफिस डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये आज एक दिवस पूछा गया था कि वर्ल्ड पोस्ट ऑफिस डे किस तिथि को मनाया जाता है, तो 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। साहित्य अकादमी 2018 में नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो दोस्तों साहित्य अकादमी 2018 का नया अध्यक्ष बनाया गया है, तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। तो उनका नाम पूछा गया था कौन है, तो प्रोफेसर चंद्रशेखर कंबार 2018 में इन्हें साहित्य अकादमी का नया अध्यक्ष बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओजोन परत का मात्रक क्या होता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पहले भी एक बार पूछा गया था और ये आज दोबारा रिपीट हुआ है। ओजोन परत का मात्रक क्या होता है? तो ओजोन परत का मात्रक होता है डोप्सन। तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं देखते हैं पौधों में वृद्धि किस हार्मोन के कारण होती है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पौधों में जो वृद्धि होती है, पौधे जो बढ़ते हैं उनमें वृद्धि होती है, वह किस हार्मोन के कारण होती है? तो ऑक्सिन हार्मोन होता है, इसके कारण पौधों में वृद्धि होती है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन ही मैं आपको बता दूं, पहले भी 2 से 3 बार पूछा जा चुका है। रेलवे एएलपी एग्जाम में भी 2 बार ये क्वेश्चन पूछा गया था और रेलवे में भी आज ये दोबारा पूछ लिया गया है। तो इसलिए मैं आपसे प्रत्येक वीडियो में यही कहता हूँ कि आप हमारे सभी वीडियो देखिए अगर आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो, क्योंकि आपको इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, आपको पता भी चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और आपको कई क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल भी सकते हैं। तो इसलिए आप हमारी प्रत्येक वीडियो देखिए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेशियम डाइक्रोमेट का फॉर्मूला क्या होता है? तो दोस्तों पोटेशियम डाइक्रोमेट का फॉर्मूला पूछा गया था, तो K two C R two O seven इसका फॉर्मूला होता है। तो जितने भी सभी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं आप उन्हें याद कर लीजिए। तो ये फॉर्मूला आज पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पायरिया रोग किससे संबंधित है? तो दोस्तों काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछा गया था, आप सभी लोगों ने इसका सही आंसर लगा दिया होगा। तो ये पूछा गया था कि ये जो पायरिया रोग है यह किससे संबंधित है, यानी कि यह शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है। तो पायरिया रोग दांतों में हो जाता है, मसूड़ों में, आप सभी को पता होगा। तो मैं आपको बता दूं ये जो पायरिया रोग है दांतों में हो जाता है, यह विटामिन सी की कमी के कारण होता है। और दोस्तों अगर बात करें विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो एस्कॉर्बिक अम्ल विटामिन सी का रासायनिक नाम है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भूटान देश की राजधानी क्या है? तो दोस्तों भूटान की राजधानी पूछी गई थी, जो कि भारत का पड़ोसी देश है भूटान, आप सभी जानते होंगे। तो इसकी राजधानी क्या है, यानी कि कैपिटल थिम्पू इसकी कैपिटल है भूटान की। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था, तो आप इसे याद रखिए, हो सकता है आगे भी पूछा जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेनका गांधी वर्तमान में किसकी अध्यक्ष हैं? तो दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं पहले भी पूछा गया था और ये आज भी दोबारा रिपीट होकर पूछा गया है, इसलिए मैं आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपका एग्जाम आगे होने वाला है तो हमारा प्रत्येक वीडियो देखिए, क्योंकि आपको इससे पता चल जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं और कई क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर ये क्वेश्चन आज दोबारा पूछा गया है। तो मेनका गांधी इस समय किसकी अध्यक्ष हैं? तो महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं इस समय मेनका गांधी, तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलाश किस राज्य का पुष्प है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि ये जो पलाश है पुष्प, यह किस राज्य का राजकीय पुष्प है? तो उत्तर प्रदेश का पलाश राजकीय पुष्प है। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था, तो आप इसे याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिस वर्ल्ड 2017 किसे चुना गया था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि मिस वर्ल्ड 2017 किसे चुना गया था। आप सभी को पता होगा, मैंने भी पहले ये क्वेश्चन कई बार बता चुका हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन करीब रेलवे एएलपी में भी कई बार पूछा गया था और railway group D group D में भी तीन से चार बार पूछा जा चुका है। तो मिस वर्ल्ड 2017 किसे चुना गया था? मानुषी छिल्लर को चुना गया था। और दोस्तों अगर बात करें कि मानुषी छिल्लर कहाँ की रहने वाली हैं, तो हरियाणा राज्य की रहने वाली हैं मानुषी छिल्लर। तो दोस्तों मैं आपको और बता दूं कि जैसे कि आज पूछा गया है कि मिस वर्ल्ड 2017 किसे चुना गया, तो मानुषी छिल्लर। और अगर आपसे आगे पूछ लिया जाए कि मिस यूनिवर्स 2017 किसे चुना गया था, तो मिस यूनिवर्स मिस यूनिवर्स की बात करें तो डेमी लेनेन पीटर्स को 2017 में मिस यूनिवर्स चुना गया था। तो दोस्तों ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इन दोनों को याद रखिए और ख़ास तौर पर आप मिस यूनिवर्स को भी याद रखिए, क्योंकि ये भी आगे पूछा जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2017 में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि मैं आपको बता दूं 2017 में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था। तो दोस्तों 2017 की बात करें तो रिचर्ड थेलर को 2017 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो आप इसे याद रखिए। और मैं आपको बता दूं, अगर आपसे आगे पूछा जाए कि 2018 में किसे दिया गया है, तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर 2018 की बात करें कि इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक में किसे दिया गया अर्थशास्त्र में, तो पॉल रोमर और विलियम नार्दहोस, यानी कि इन दो व्यक्तियों को सामूहिक सामूहिक रूप से अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2018 का। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने 2018 के सभी छः क्षेत्रों में जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, अगर आपने वे सभी याद नहीं किए हैं तो मैंने इसके लिए एक वीडियो बना दिया है, आप हमारी उस वीडियो को देख सकते हैं। मैंने काफ़ी आसान ट्रिक से वीडियो बनाया है, आप अगर उस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आपको सभी नोबेल पुरस्कार याद हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट में वर्तमान में महिला कप्तान कौन है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इस समय वर्तमान में महिला क्रिकेट टीम की यानी कि भारत महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है वनडे क्रिकेट मैच में। तो मिताली राज वनडे में इस समय भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है। और दोस्तों अगर बात करेंगे टेस्ट की तो टेस्ट में भी मिताली राज हैं। और अगर बात करेंगे टी ट्वेंटी में कौन है तो टी ट्वेंटी में है हरमनप्रीत कौर। तो आप इसे याद रखिए, वनडे और टेस्ट में है मिताली राज और टी ट्वेंटी में है हरमनप्रीत कौर। तो आप इन दोनों को याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, पौधों में जैव पदार्थों का वहन किसके माध्यम से होता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था कि पौधों में जैव पदार्थों का वहन किसके माध्यम से होता है। तो फ्लोएम के माध्यम से पौधों में जैव पदार्थों का वहन होता है, तो आप इसे याद रखिए। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है जो पूछा गया था, दो समांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है? तो दोस्तों दो समांतरों के बीच अगर कोई वस्तु रखी है तो उसका जो प्रतिबिंब होता है वो अनंत पर बनता है, यानी कि अनंत पर कहीं भी बन सकता है। तो आप इसे याद रखिए, दो वस्तुओं के बीच में अगर कोई वस्तु रखी होगी तो हमेशा उसका प्रतिबिंब अनंत पर ही बनेगा, तो आप इसे याद रखिए। और मैं आपको बता दूं, यहाँ से एक क्वेश्चन आज और पूछा गया था, जो लेंस होता है, लेंस से एक क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन आज पूछा गया था, वो मुझे नहीं मिल पाया है। तो आप न्यूमेरिकल टाइप के लेंस के क्वेश्चन भी करने की कोशिश कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत धारा किससे मापी जाती है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि विद्युत धारा किसके द्वारा मापी जाती है, तो आमीटर के द्वारा विद्युत धारा मापी जाती है, आप सभी को पहले से ही पता होगा। तो ये क्वेश्चन भी आज पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रोमीन तत्व परमाणु संख्या कितनी होती है? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था कि ब्रोमीन तत्व की परमाणु संख्या कितनी होती है। तो दोस्तों पर ब्रोमीन की परमाणु संख्या की बात करें तो 35 यानी कि 35 ब्रोमीन की परमाणु संख्या होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किस आवर्त में सबसे अधिक तत्व होते हैं? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आधुनिक आवर्त सारणी से पूछा गया था। इसमें पूछा गया था कि कौन सा आवर्त में आवर्त है जिसमें सबसे ज़्यादा तत्व होते हैं। तो दोस्तों छठा जो आवर्त होता है इसमें सबसे ज़्यादा तत्व पाए जाते हैं, तो इसका आंसर आप लगा सकते थे छठा आवर्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है जो पूछा गया था आज, न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा गया था। मैं आपको बता दूं किस टाइप का क्वेश्चन था। यहाँ पर आपको द्रव्यमान दिया था यानी कि एम पंद्रह यहाँ पर द्रव्यमान दिया गया था क्वेश्चन में, और जो त्वरण होता है ए वहाँ पर दिया था त्वरण पाँच। तो उसमें पूछा था कि बल क्या हो, बल कितना होगा, यानी कि जो बल का फॉर्मूला होता है एफ बराबर एम ए। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था, एम आपको दिया था पंद्रह यानी कि द्रव्यमान, ए भी दिया था त्वरण यानी कि पाँच दिया था, तो एफ पूछा था। तो आप इसे आसानी से याद, आसानी से निकाल सकते थे अगर आपको इसका फॉर्मूला पता है। तो एफ बराबर एम ए होता है, तो यहाँ पर आप याद कर लीजिए अगर आपको नहीं पता है तो। तो यहाँ पर हमें एफ पूछा था यानी कि बल, बल पूछा था कितना होगा, तो हमें निकालना था एम गुणा, हमें यहाँ पर दिया था एम यानी कि पंद्रह गुणा ए था त्वरण, तो यहाँ पर त्वरण पाँच था, तो पंद्रह पंजे पिछहत्तर, तो पिछहत्तर हमारा क्या हो जाता है यहाँ पर फोर्स यानी कि बल हो जाता। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, काफ़ी आसान क्वेश्चन यहाँ आज पूछा गया था। तो इस पर इस प्रकार के क्वेश्चन तीन से चार क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं, अलग अलग फॉर्मूले बेस्ड पर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप जितने भी और फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चन है आप उन्हें करने की कोशिश कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आज पूछा गया था, शायद ये क्वेश्चन सुबह की मीटिंग का है। तो जो वर्तमान में कांग्रेस का अभी अध्यक्ष बनाया गया है, राहुल गांधी को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया है। तो काफ़ी इजी ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप सभी ने इसका भी सही आंसर लगा दिया होगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है? तो दोस्तों जो एल्कोहल होती है आप सभी जानते होंगे एल्कोहल के बारे में, इसका फॉर्मूला पूछा गया था क्या होता है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है C two H five O H इसका फॉर्मूला होता है। तो ये क्वेश्चन आज पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में तीसरे आवर्त को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था आधुनिक आवर्त सारणी से। तो दोस्तों जो तीसरा आवर्त होता है इसे लघु समूह कहा जाता है। तो आप इसका सही आंसर लगा सकते थे लघु समूह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अशोक ने स्तंभ बनवाया था। तो दोस्तों अशोक का जो स्तंभ है, अशोक ने जो स्तंभ बनवाया था, मैं आपको बता दूं ये यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। तो सारनाथ में अशोक ने स्तंभ बनाया था, बनवाया था सारनाथ जिले में 250 ईसा पूर्व में बनवाया था। और सारनाथ कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी में स्थित है। तो आप इसे याद रखिए, अशोक ने जो स्तंभ बनवाया था सारनाथ में बनवाया था, इसे सारनाथ स्तंभ भी कहा जाता है, 250 ईसा पूर्व में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर मैं आपको बता दूं, प्रत्येक शिफ्ट में एक क्वेश्चन Reasoning में जो कैलेंडर का यहाँ टॉपिक है यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है। तो आज पूछा गया था इकतीस मई उन्नीस सौ पचासी को कौन सा दिन था। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा शुक्रवार होगा। शुक्रवार था इकतीस अगस्त, एक, सॉरी, इकतीस मई उन्नीस सौ पचासी को।
मैं आपको निकाल कर दिखाऊंगा तो वीडियो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको कैलेंडर करना सिखाऊं Trick के साथ तो आप हमें कमेंट में बताइए, मैं आपको कैलेंडर की वीडियो बनाकर दे दूंगा काफ़ी आसान Trick के साथ। तो दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।